हालो स्टूरेंट्स मैसेलफ हीत अभिलाशी शर्मा वेलकम्स तू अलव यू है और आगे और माई चैनल जानकर रहे हैं तुदेश आइम गूंग तो डिस्कस अबाउट वेरी इंपॉर्टन टॉपिक ऑफ अकाउंट एंसी इस डेप्रिशेशन तूरेंट्स डेप्रिशेश मुल्टिपल चॉइस क्विस्टन तांकि एक्जाम दे लई तूसी पर्फेक्टली अपने नू पर्पेर कार सको लेट्स स्टूरेंट्स इक ब्रीफ इंट्रोड़क्शन में जरूर देना चाहांगा तर्म डेप्रिशेशन जो है ओ की है तर्म डेप्रिशेशन रफस्ट व जूस्ट तो अलोकेट दा कोस्ट ओफ अटेंजिवल और फिजिकल एस्ट ओवर इस यूजफुल लाइफ और लाइफ एक्स्पेक्टेंसी डेप्रिशेशन रिपर्सेंस हाव मच ओफ अफ एन एस्ट वैल्यू हाज विन यूजट डेप्रिशेशन अकाउंटिंग मेथड किसे पहुतिक संपत्ति नो जिस दा रंग रूपकार है उस दा जिनना भी एक यूजफुल लाइफ है कि अक्सपेक्टर पिरियर्ड है उस दे दोरान उस दी कोस्ट नो एलोकेट कर देना वंड देना अडर सालाने वीच उसनो असी डेप्रिशेशन कहने जो असी डिवीज किता जा चुक क्या होंदे बिजनस कंसान दे वीच इस देप्रिशेशन नो किसा वर्ट दा नाम भी दन देने इन सिंपल वर्ट डेप्रिशेशन मींज डिक्रीजिंग डा वैल्यो फिक्स आइसस द्यू तो दा विरियस कॉज़िस सदारन अर्थ वाचासी कह सकते है कि विच जो वस्तुमां खराब हो जने है तुट पाज हो जने ने अप्सोलेंस उनना दा अपर चलन हो जन्द है डिप्लीशन हो सकते है वस्तुमां दा जिमें नैच्रल ड्सोर्स ने वेस्टिंग एस्ट से रूप दे वी चोनाच कमी आजन दी है या कुछ होर कार ना करके इ बिजनस देरी लॉस जाएक्स्पैंसिज भी है बट नॉन कैश है पाव किसे नूँ कैश्टे रूप चे देना नहीं बेंदा हो दी वेल्यू चे चेंज आ जन्द है विच जो प्रॉफित एंड लोस अकाउंट दे विच प्रॉफित से विच उनु चार्ज करना मजलब जि जिदे क्यों मेंनली ली स्टेटलाइन डेप्रिशेशन मैथडेड दिमिंशिंग आलेंस मैथड सम अफ इर्ढल मैथड डबल डिक्लाइनिंघ ब्लस मैथड सिंगंग पंद मैथड एनूती मैथड इंसरेंस पालिसी मेथड डिस काउंटid कैश फ्लो मैथडर् स्टूरेंस प्लस वन दी लेवल दे होते जिते आस ही गाल कर रहें mcq जेगाड़िंग दोनों मैंथड़ स्लिवस्दा पाद ने साधे mcq इनना खुश्टन जो सदे होंगे इनना मैंथड़्ट जो यह बेस्ट ही होंगे योगी इस पइस पॉाइं पॉइंट विए पईला कॉश्चन, m पर के रहा है की पर के रहा है नंबर आ एलोकेशन दी पर के रहा है वेलएशन दी पर के रहा है बहुत a and b b none of the above इना चो कोई भी नहीं जी मेरी वर्डिंग नो तो सी पहला सुन चुक्यों मैं शादे दा आंसर दस भी चुक्य है फिर भी अपने अपने अपनों चेक करो याइन लोकेशन याज़ डेपर系शन आप प्रसेस ओ एलोकेशन है वंड दी पर के रहा क्योंकि डेपरिशेशन बेवर्ड केंशें बंल सम्झो मैं नीचे एक नोट भी तेनों समझा लगा आ की डेपरिशेशन इसाप सेफ ज Ol चोट ओं नहीं मान दें कि और जिन्यावी fix assets ने उस दी depreciable जो cost है उसनों allocate कर देना अड़र्ड सालां दे वीच वर्ण देना जिन्यों दी life है उदे वीच वर्ण देना उसनों ही असी उस परकिरिया नों ही असी depreciation करने so depreciation जा पर सैसो allocation मेरे खाल तोड़े दो नमबर होंगे students होन अपने दो दो नमबर एड करते चले जाना आओ अगला कुछ नेक्स question is the amount of depreciation on when will be debited to मनलो एक वैन है business दे वीच वीकल उस दे उपर जो depreciation charge केती जा रही है उस दे नाला सी किस नो debit करांगे question is this answer when account नो b option cash account c option depreciation account d option is bank account सोचो जराओ जल्दी जल्दी students how right answer check करिए तो order answer match करता होएगा right answer is depreciation account yes friends जदों भी किसे fix asset दे उपर depreciation charge किती जान दी है depreciation account debit हो ज़ंद है as a loss for business क्योंकि खर्चा है non cash expenses है दूसरा वो fix asset account same amount दे नाल credit हो ज़ंद है क्योंकि ओधी devaluation हो ज़ंदी है उससे कमी आजन दिया दी value जाए नेक्स्क्रीशन डेप्रिशेशन स्टार्ट ओना machine from the date किसे machine दे उपर या किसे भी fix asset दे उपर कोई भी any of the above right answer of this question is answer C put to use जज़ आस युन्हों वर्तन लग जने उस date तो depreciation शुरू हो ज़ंदी है student समझ लगया मेरे खल तोड़ाए एक question ना answer भी ठीक होएगा next question depreciation is provided on depreciation किस्ते परदान किती जन्दी है किस्ते प्रवाइड किती जन्दी है इनना options दे विच्छों देखो on grant assets a option b option intangible assets c option fix assets d option factitious assets मेरे खलतों सी सारे जान देओ grant assets चालू संपतियां just like cash intangible assets अब वहती को बस्तू है fix assets था ही संपतियां effectitious संपावित जडियां संपतियां ने जाली नहीं है बैटरे के संपावित possibilities हो सकतियां ने मेरे खाल तो राइ आंसर साइक ही कोई का राइड आंसर इस फिक्स assets next question question no.5 the main objective of providing depreciation is depreciation provide करना charge करना main उदेश की है a option to reduce tax burden तांकि tax दा वो जकत आया जा सके b option to show real financial position of the business business दी असल वित्ति स्थिति नू दिखान देले number c option is to calculate true profit सही मुनाफे जा सही लाव दिखान देले do all of these ते अनल सोच बड़ा आसान question है students right answer is all of these yes students जेकर business दे भी depreciation charge करी जामागे business दी income cut show हो हुं दिया ता naturally tax दा burden कटेगा इस तो इलावा real financial position दे business दे true profit calculate करन दे ले भी depreciation दिखाना चरूर है so answer is all of these next question which of the following method of depreciation is not recognized by the income tax law साठे देश देवी जो income tax department है उस दे वीच income tax law है उस दे अंसार किस method नू मानता नहीं प्रावरता होई जिस method नू income tax नेड़ा कानून है वो मानता नहीं देन्दा चार option इक वरी फिर a. straight line method b. none of these c. both straight line method and diminishing balance method d. diminishing balance method students नू यह आंदा होएगा right answer आँचे कर यह right answer is straight line method यह स्तियान रख्यों जो income tax department दे अंडर income tax law नू जो दो अप्लाई कीका जाना है ता straight line method नू income tax law एक logical method नहीं मानदा उनू illegal मनने जानदा है इस करके diminishing balance method नू उस दी जगा दे प्रेफरेंस देती जान दिया बिजनस्मेन दे दवाएगा right answer question the loss on sale of an asset is debited too जदो किसे asset नू विच्चे आ जानदा है ओधी life दे दुराण या end ता उसते जो loss नू उस loss नू किस नू debit कीता जानदा है जो loss नू किस account नू सी debit कर दे number a profit and loss account नू b trial balance दी credit side दे c balance sheet दे विच d trading account किसे संपत्ती दी विक्रीते हुए नुक्सान दे डैश नू debit कीता जानदा students ने किस नू debit कीता जानदा अजीब जे option ने students बड़ा असान मेरे खलता डेली हो गया क्योंकि कहीं answer तो logically भी सेटनी बैट रहे इस तरह दे questions भी एक्जाम चूंदे ने ते students confused हो जानदे ने क्या आनना सोचो loss on sale of an asset is debited to right answer is profit and loss account क्योंगी profit and loss account debit होएगा जिनना भी loss हो रहे है किसे asset नू sell करन दे next question question number 8 depreciation is dash type of expenses or loss depreciation किस किस अंदा खर्चा जा नुकसान है यह option is cash बी option is non cash c option बहुत cash and non cash d option नानों दावाव मेरे खाल इस दा आंसर मैं तानू starting चे भी समझा चुक्या सी जे तुसी सुने आता त्यानल तानू स्वारे नू आंसर आंता होएगा non cash expenses or loss क्योंकि जदो नुकसान हो रहे आसी किसे नू खर्चा हो रहे नून cash है cash expenses जो दो सी payment करिये salary है cash expenses पैसे ने रूप चे देना पएगा बाद एक थे कोई पैसे पैसे पेमेंट नहीं होरी समय लगा किसे नू नहीं देने बारे इन इट सेल फिट सजस्ट एक्सपैंसी और लॉस फोर दा बिजिन यह नान कैश एक्सपैंसी और लॉस next question under reducing और diminishing balance method depreciation to be charged जदो reducing balance विदी गल करिये cut दे balance method दे अंदर गर depreciation dash ते लगाया जानता है किस ते लगाया जानता है a scrap value थे b none of these इना चो कोई वी नी c real value थे d original value थे ते आननाल original value and real value असली मुल्ते मूल मुल्ते आननाल एनू समझेंदी कोशिच करे राइड answer is students that is not the correct none of these समझ लगया असल्च जो under reducing balance method है depreciation जो charge किती जान्दी है students उनू ते आनननाल समझेंदी है और चार्ज किती जान्दी है book value of assets ते जो book value कर दियों लगातर business ते विच लाजन्दी है definition balance method है उस book value दे उत्ते depreciation चार्ज किती जान्दी है so right answer is none of these confusing questions next question the depreciation charged on assets will be credited to क्या नाल समझेंदी इस गालनू the depreciation charge on assets will be credited to जदो depreciation charge किती जान्दी assets ते तक credit किसनों किता जान्द है a depreciation account b cash account c bank account d asset account बड़ा असान question है logically सोचो इसनू right answer is assets account जदो depreciation charge करांगे asset value reduce हो जान्दी है asset क्रेडिट क्रेडिट clear next question question 11 depreciation charge under diminishing method in a option increases every year decreases every year increases in one year and decrease another year same every year diminishing balance method देनाल जदो depreciation charge charge किती जान्दी है चारों option देखो कि हर साल उस्च वाद्दा होंदे depreciation या depreciation the amount cut या depreciation एक साल कट दी है एक साल वाद्दी है या हर साल सेम रहन्दी है क्या आन्नाल इसनों समझो क्योंकि वस्तु दी फिक्स एसेट दी बुक वेल्यू ज़ी कमी आई जान्दी है diminishing balance methods depreciation book value ते calculate किती जानी है इस करके depreciation हर साल कट दी चली जान्दी है आट्रेंट्स next question question number two according to straight line method of providing depreciation दा depreciation दा depreciation दाश straight line method दे अनुसार जिस दे अंदर depreciation प्रवाइड केती जान्दी है depreciation दे रिगार्दि किया दाश चार option दे remains constant depreciation दे देख रहन्दी है decreases every year हर साल कट जान्दी है इनक्रीज़ एवरी यहर हर साल वाद्दी है नन ओफ दीज एना चो कोई भी नहीं right option is remain constant क्योंकि straight line method दे जो first year जो बुक वैल्यू साड़े कोल है जिसनों असी original cost कहने है उस दे उपर जो बुक वैल्यू दे उपर असी depreciation चार्ज कर दे हैं जिनना amount पहले साल आंदा है straight line method जो same रहन दा है इसका depreciation दा amount remains constant स्थिर रहन दा हमेशा क्यान रख्यों गालनों question number 13 if the cost of an asset is 21,000 मालनो एक asset दी कोस्ट 21,000 है and the scrap value is 1000 जो दो दी life दे एंद दे विच एक estimated scrap value हों दिया क्यों कवार्च भी के लिए हो एक तरा दी ओ 1,000 है with 10% depreciation per annum per annum दा मेलो हर साल for the year the straight line method depreciation per annum दे हिसाफ दे नाल straight line method दे अंदर किन्नी होएगी तिया अनौल सोचो a option is 2000 b option is 2100 c option 2200 d option 2300 इनों जिस्तरा वर्जी पढ़ो students तो सोच रहे होगे एक रकम किस तरह पढ़ी जारी है तोड़ी अपनी इच है students is a right answer सोचो जड़ा ए लॉजिकली है calculation करनी है पैने है जस्ट चोटा जा एक working note त्यार करके rough work करके right answer of this question is rupees 2000 क्यों क्योंकि साने straight line method दे बिचे depreciation charge करनी है depreciation दा formula की है थे आनौल सोचो इस्ते question दे accordingly जो ओधी cost है 21000 उस्चो ओधी scrap value 1000 minus की थी that is 20000 रहे गी ते उस दे उपर 10% जो depreciation charge की थी that is 2000 clear so right option is not इसे गलत mention कीता हुए है right option is a 2000 clear student next question next question is under diminishing balance method depreciation to be charged diminishing balance method दे उनसार मिल दा जो ला question पहला आचो कहते है अनौल सोचो बलकुल ठीक उस तरहां दा ही question है diminishing balance method दे उनसार depreciation to be charged on depreciation किस्ते चार्ज किती जान्दी है scrap value थे a option be written down value थे c real value थे the original value थे सोचो ते आ नाल depreciation किस्ते चार्ज किती जाएगी कि diminishing balance method दे वीच मेरे खाल दो सारे नों आंदा होएगा हुं तक answer of this question is written down value जो कट्या होया मुल है जो बुक वैल्यू जिसे नों कहने हर साल रहे जंदी है depreciation चार्ज करने दो वाद diminishing balance method दे उस देना चार्ज किती जाने नेक्स स्टुरेंट क्वेशन नुबर 15 formula to calculate amount of depreciation value divided by estimated life, B option cost of assets plus scrap value divided by estimated life, C option cost of assets into scrap value divided by estimated life, D option none of the above, मेरे खाल तो नुए क्वेशन आंदा होएगा कि straight line method जा fixed installment method देप्रिशेशन किस formula राइट आंसर इस ए क्योंकि formula की है depreciation is equal to C means कि a cost, S means ओधी scrap value divided by N और I इस नुँ कह सकते है ओधी estimated life उस asset दी, इस त्रंग दिनाल साथे को depreciation calculate हो जन दी है question number 16, amortization refers to writing of, amortization दा मतलव dash नु write-off means ओधी value नु कटाना जा write-off करना होंदा है, तो अनु सारे नुए गल पता हावे students, किस नु कटाना होंदा है यह दे भी चार option ने साथे कोल, A wasting assets नु, B intangible assets नु, C factitious assets नु, D depleting assets नु, right answer of this question is B intangible assets, amortization होंदी किया जस नु पता होगा, in amortization it is used in respect of intangible assets such as goodwill, patents, trademarks, copyrights, etc. cost of such assets should be allocated over the periods during which the benefit is derived from them. जिदिया, intangible assets ने, जिना दा रंग रूपकार नहीं होंदा, दिख दिया नहीं सानु, अप उतिक वस्त हुआ, जिमें goodwill है, patent है, trade marks ने, copyright है, इसते जो process होंदा है, उन्होंसी amortization कहनने है, उन्होंदी value नु कटान दा, क्योंकि इनना assets दी value नु भी उनना दे estimated period दे अनुसार allocate कर दन देने लग लग सालांदे बीच, ताकि उनना दे जड़े benefits ने या उनना तो होनवाला loss या उननू equally distribute कीता जा सके, ज़े benefits नू ब्राबर derived कीता जा सके, So, monetization refers to the writing of intangible assets. Next question, on the basis of diminishing balance method, depreciation on machinery of rupees 2000 at a rate of 10% per annum after 3 years will be. Yes students, diminishing balance method दे अनुसार, 2000 पे दी machinery है, 10% per annum दे सादेनल depreciation चार्ज करनी है, तेन साला दो बाद, depreciation किन्नी हाईगी. त्या आननाल, rupees 1400, rupees 145, rupees 80, rupees 542, rupees 200. Question नू समझो त्या आननाल, language नू समझन दी कोशिच करो, Right answer of this question is rupees 545. Question दे विच की, सी त्या आननाल समझो, असी दे विच total depreciation पदा करनी, सी 10 साल तो बार, शाद question दे विच कीते होते, return दे विच गलती, सी त्या आननाल, question दुवरा पड़ो, उन्दा basis of diminishing balance method, total depreciation, machinery दे विच किनी बनी, for first 3 years, 3 सालां दे विच, पहले 3 सालां दे विच, असी 3 सालां दी total depreciation करनी है, दे कुछ students, diminishing balance method है, पहले साल 2000 दा 10% depreciation 200 बनी, पहले साल दे end च उस asset दी value किनी रहागी, 2200 माइनस किते 1800 रहागी, फिट second year दे विच 1800 दे 10% depreciation 180 होगी, third year दे विच 1800 चो 180 जडी depreciation कर आई, उस asset दी value 1600 वीर पे रहागी, ते विच दे 10% depreciation दे चार्ज किती 162 रुपीज होगी, तोटल depreciation तिना नुएड किता 542, right option is C, so students next question, question number 18, what is depreciation, depreciation किया बड़ा असान question है, मेरे खल सारा नुवांदा हुएगा, number 18, cost of using a fixed asset, value of asset, पर a portion of a fixed asset cost consumed during the current accounting ये, cost of fixed assets repair, दोसोजी depreciation किया है, ना चाहिए मेरे खल तोनों सारा नुवांदा है, answer बड़ा असान है, right answer of this question is cost of using a fixed asset, किसे भी fixed asset दी, जिसको उसनों असी लगा तर यूज करी जाने है, उसनों ही असी depreciation के दने, समझ ला गया, cost of using a fixed asset, clear, next student, next question is, if the annual depreciation is rupees 20,000 and the original cost of asset is rupees 250,000, the rate of depreciation will be, माल लो annual depreciation 20,000 है, original cost जो asset दी है, 2,05,000 है, depreciation जा rate पता करना की होएगा, is it 6%, 8%, 10% or 12%? right answer of this question is, yes students, calculation करके फिर आंदेने हैं, calculate करो, right answer is 8%, किस तरह आया, तो नों सारह नों एक चीज़ पता होनी चाहिन दिया, formula की हुन्दे, rate of depreciation करना दे लिए, depreciation divided by cost into 100, क्योंकि percentage calculate करनी है, ये थे depreciation GDC, V1000C, उस दी total original cost की नहीं है, 2,05,000 into 100 गरके 8% सा देकोल rate of depreciation आ गया, next question, a plant which cost rupees 4 lakh is depreciated at 25% per year, using the return down value method, एक plant जिस दी cost 4 lakh है, उस ते 25% हर साल depreciation calculate किती जानी है, return down value method देना, at the end of 3 years, it will have a net book value of rupees, इस तिन साल बाद इस दी book value किनी रह जाएगी, इस तरह direct answer नहीं निकलना, इदली calculation करनी पर इस्टोरेंट्स फटा-फट calculations कर लो, क्योंगी बाकी question जी थे direct आन्देने, कुछ calculation दे question भी आन्देने, a 1 lakh 68,750, rupees b 2 lakh, c option is 2 lakh 50,000, d option is rupees 3 lakh, question is 1 lakh 68,750, किस तरह आया, देखोते आन्दा, end of first year, पहले साल दे end, उस plant दी value किनी रह जाएगी, साल दे शुरू से 4 lakh सी, 4 lakh ते 85% depreciation calculated किती, वो 1 lakh आगी, 4 lakh चों जो दो 1 lakh ची minus किता, ता जड़ी at the end of year, वोदी value रह गी 3 lakh, second year दे शुरू चोदी value 3 lakh है, साल दे दुरान 3 lakh ते, 5 परसें 25% depreciation calculated किती, that is 75,000, 3 lakh चों 75,000 minus किते, ता value आगी 2,25,000, third year दे starting चोदी value, 2,25,000 सी, फिर साल दे दुरान 2,25,000 ते 25% फिर depreciation का लोड़ रगी थी, multiply by 25 into 100, over 100 करके, depreciation दी value आई 56,250, इस तरंग दिना तीसरे साल दे end चो, 2,25,000 चो 56,250 minus किते, तरहां उस asset दी जो net book value है, ओ है 1,68,750, तो right option is A, students मेरे खाल सानू question clear होगे होगे, तो, students, आज दी वीडियो जे साले को देखें, इस चैनल के बखस दी आव वीडियो जने उन्दा नू देख देरो, आन वाले समेट, आन वाले आव वीडियो जनू देखो, till then, thank you very much students,